हेलो फ्रेंट्स, वेलकम बेक टो मैं चानल, मिस्टर श्रितकरी विल सी स्वाइल और टिलेज कोई भी क्रॉप प्रोडेक्शन हो, पहली बात आती है स्वाइल और टिलेज की सो लेट्स सी अब देखते हैं डेफिनेशन आफ टिलेज बढ़ती फसलों के लिए भूमी तयार करने की गतिविती या प्रक्रिया यानि की टिलेज टिलेज एक विभिन्न प्रकार के या अंत्रीक प्रक्रिया द्वारा मिट्टे की कुरूशित तयारी है जैसे की खुदाई, हल्चल और उलटना अब हम one by one सारे टाइप्स देखते हैं फर्स्ट, प्रामरी तिलेज इसमें डीप टिलेज आता है डीप तिलेज, गहरी खिती के बड़े आकार के क्लॉट्स बाहार निकालता है गर्मीवें में भी जमिन गर्म होने पर क्लॉट्स आसाने से निकलते हैं इसलिए जमिन गर्म की जाती है और कभी-कभी कृष्मकालिन वर्षा के कारण वैकल्पिक हीटिंग और शित्रन के कारण यह क्लॉड्स तूट जाती है क्लॉड्स के क्रेमिक वीगटन की यह प्रक्रिया मिट्टे की सवरचना में सुधार करती है मेज याने की मकई इसके लिए 15-20 सेंटिमीटर मध्यम गेहरी खेती के आवशकता होती है और गेहरी चड़ वाले फसल के लिए 25-30 सेंटिमीटर गेहराई की गेहरी खेती आवशक होती है इसके लिए डीव टिलेज उपयोगी होता है गेहरी खेती भी मिट्टी की नयमी सामगरी में सुधार करती है हाला कि शुष्क खेती की स्तिती में गेहरी खेती का लाब वर्षा पैटन और फसल पर निर्भर करता है लंबी अउधी गेहरी जड़वाली फसलों के लिए केवल गेहरी खेती के लिए जाना उचित है इस टिलेज में प्राइमरी टिलेज के बाद मिट्टी पर हलका या बहतर संचलन किया जाता है प्राइमरी टिलेज के बाद खेतों को बड़े क्लॉड्स के साथ छोड़ दिया जाता है कुछ करपतवार और स्टेबल्स उखारने के बाद अंशिक रूप से रह जाते हैं फिर हैरोरिंग प्रोसेस से क्लॉट्स को ग्रश किया जाता है इस उद्धिश्य के लिए डिस्क होरोस, ब्लेड होरोस आधिका इस्तिमल किया जाता है कटूर क्लॉट्स कुचलने के लिए इनका इस्तिमल होता है मिट्टी की सेत है और मिट्टी को हलकी डंग से कॉमपेक करने के लिए प्लैकिंग किया जाता है इस प्रकार खेत तयार किया जाते है मिट्टी को कॉमपेक करने के बाद बीजबेड और बुवाई का लेयाउट तयार किया जाता है खेत सिंचाई और बुवाई या रोपन के लिए ठीक से रखा जाता है गेहू, सोयबिन, बाजरा, मुंफली जैसे फसलों के लिए यह बहुत ही आवश्यक होता है । ADVANTAGES OF TILLAGE 1. । शुते हर पुरली ट्राइण स्वई 2. थैसलेंकरशिंट 3. बल तेल सिटेब 4. बल स्विंटर जीबेड विण इरोजन रॉफ रफ शरछेफ जाव्छ। 5. वाल अड़ने टोफ पॢरली देंट वाल 6. वालाइटरी एकुरॉब इसा डिष अभाइट वाल इस भी है। सेकेंड, ताइम लाइन लेस, कंसिडरेशन, थर्ड, हाइस्ट फ्योएल और लेबर कॉस्ट वाइट तिलेज इस इंपॉर्टर्ट, मतलब तिलेज क्यों जरुए होता है मिट्टी के गहरे धिलेपन द्वारा बनाए गए वायू जेप हवा की सुविदा प्रदान करते हैं और पौधो के उपयोग के लिए पानी के प्रवेश, वायू प्रवेश भी महत्वपूर्ण है मिट्टे में सुक्ष मजीव सभी प्रकार के प्रदशन करते हैं पौधो के लिए पोशक तत्व बनाने का महत्वपूर्ण कारियों में टिलेज काम करता है इस प्रकार टिलेज यह टॉपिक कम्प्लिट होता है अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करना ना भूले और ऐसे और वीडियो देखनी के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें लेटिस्ट वीडियो देखनी के लिए बेल आइकन क्लिक करना ना भूले थैंक्यू पर वाचिंग